नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक सिंपल सा तरीका जिससे आप अपनी current reality को इजीली ignore कर सकते हो। क्योंकि जैसा आप भी जानते हो कि current reality को देखते हुए आप उसे चेंज नहीं कर सकते। अगर आप एक न्यू REALITY क्रिएट करना चाहते हो लेकिन आपकी हैबिट बनी हुई है कि आप current reality में ही देख रहे हो, तो ऐसे में वो REALITY चेंज नहीं हो सकती। क्योंकि Law of attraction उन चीज़ों को एक्सपेंड कर देता है जिस पे आपका फोकस होता है, और जब आप current reality पे फोकस्ड होते हो, जो आप अपनी लाइफ में नहीं चाह रहे हैं उस बात पे फोकस्ड होते हो, तो उसके अपोजिट कभी आपकी मैनिफेस्टेशन नहीं हो सकती। यानी अगर आप current reality में current reality पर ही फोकस्ड हो तो आपको जो रिपीट में मिलेगा वो आपकी current reality ही रिपीट होती हुई मिलेगी। आप तब तक आप अपनी current reality को चेंज नहीं कर सकते और उसे न्यू REALITY में कन्वर्ट नहीं कर सकते जब तक current reality को आप ignore करके एक न्यू REALITY में देखने की कोशिश ना करो। अब एक्चुअल में देखो तो ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन कई बार हम कॉम्प्लिकेट कर देते हैं इस चीज़ को। लेकिन जिस तरीके से मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और उस तरीके से अगर आप इसे अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हो तो current reality को ignore करना आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। अब जैसा कि अब्राहम हिक्स कहती है कि आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस या दुनिया के हर एक इंसान की लाइफ में सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस अगर कोई क्रिएट करते हैं तो इसी चीज़ से करते हैं कि उनकी ये हैबिट होती है या बोलो स्ट्रॉन्ग बिलीफ होता है इस बात को लेकर के कि हमारी लाइफ में जो चीज़ें चल रही है हमें उसके बारे में बात करनी चाहिए, हमें उसके बारे में बात करनी चाहिए और उसे और बढ़ाना चाहिए। एक्चुअल में ये मीनिंग हो जाता है वाइब्रेशनली उसको देखा जाए तो। और इस तरीके का हमारा बिलीफ होता है कि जो हमारी REALITY में चल रहा है हमें उसके बारे में ठीक तरीके से बात करनी चाहिए, यानी सच तरीके से बताना चाहिए कि ये REALITY है और ये इसी तरीके से हो रही है हमारी लाइफ में। एकदम लाइफ में अच्छा नहीं चल रहा, सब कुछ बुरा हो रहा है, ये चीज़ें REALITY में हो रही है और हमें लगता है कि हमें ये बातों पे बात करनी चाहिए कि ऐसी प्रॉब्लम है मेरी लाइफ में। अब ये अब्राहम कहती है कि सबसे बड़ी रेजिस्टेंस होती है हर किसी की लाइफ में, क्योंकि हर कोई यही बिलीव करता है कि हमें सच बोलना चाहिए अपनी लाइफ को लेकर के। लेकिन अब्राहम कहती है कि सच और झूठ अगर देखा जाए तो यूनिवर्स में ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। यूनिवर्स तो बस उसी चीज़ को सच मानता है जिस चीज़ पे आप बात करते हो, जिस चीज़ को आप रिपीट करते हो। या और सिंपल शब्दों में कहो तो यूनिवर्स उस चीज़ को सच बना देता है जिस बारे में आप बात करते हो। यूनिवर्स को ये फ़र्क नहीं पड़ता कि REALITY में क्या है और क्या नहीं, अगर आप उस बारे में बात करते हो तो REALITY में वो चीज़ें बन जाती है। अब यहाँ पर यह भी समझना ज़रूरी है कि आइडेंटिफाई करना कि प्रॉब्लम क्या है और प्रॉब्लम के बारे में कंटिन्यूसली बात करना, ये दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। आप अपनी current reality में कोई चीज़ को देख कर के ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कि हाँ मेरी लाइफ में इस बात की प्रॉब्लम है और मुझे इसे चेंज करना है, लेकिन ये REALITY तब तक चेंज नहीं हो सकती जब तक मैं इसके बारे में कंटिन्यूसली रिपीटेशन जो कर रहा हूँ अपने मन में और लोगों को बता करके, वो जब तक चेंज नहीं हो जाता तब तक REALITY में कोई भी चेंज नहीं दिखेगा। तो यहाँ से आप समझ जाते हो कि आइडेंटिफाई करना कि ये प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम के बारे में कंटिन्यूसली बात करना कि मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम है जो नहीं सॉल्व हो रही, इन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। और आइडेंटिफाई करना कहीं ना कहीं अपने डिज़ायर को समझना भी होता है, क्योंकि कई बार आपकी लाइफ में कोई कॉन्ट्रास्ट होता है या रेजिस्टेंस होती है कि मेरी जॉब में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, ये आइडेंटिफाई आप करते हो कि आपकी जॉब में कुछ बेटर नहीं है, तो ऐसे में आपकी डिज़ायर ऑटोमेटिकली आती है कि मेरी जॉब में कुछ अच्छा नहीं है तो मुझे एक अच्छी जॉब चाहिए या मुझे इस जॉब में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी चाहिए।
या जब आप आइडेंटिफाई करते हो कि मेरे लाइफ में पैसों की कमी चल रही है, अब पैसों की कमी चल रही है ये बात जानने के बाद आपकी डिज़ायर ऑटोमेटिकली निकलती है कि मुझे ज़्यादा पैसे चाहिए मेरी लाइफ में, मुझे और पैसे कमाने हैं। लेकिन अगर आप फोकस्ड हो इसी बात पे कि मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है, इतनी प्रॉब्लम हो रही है, पैसे नहीं है, तो अब्राहम कहती है कि ड्रम बीट करना, इस बात का जितना आप ड्रम बीट करते रहोगे, जैसे हम अपने सिंपल शब्दों में हिंदी भाषा में कहते हैं ढोल पीटना या ढिंडोरा पीटना, कि आप जितना ढिंडोरा पीटोगे कि मेरी लाइफ में इस चीज़ की इतनी प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम उतनी बढ़ती जाएगी। तो अब्राहम ये कहती है कि इस वाली ड्रम बीट करने की जो हैबिट होती है आपकी, इसको ब्रेक करके आपको एक न्यू रियलिटी की तरफ फोकस्ड होना चाहिए, और रियलिटी वही बनती है जिस पे आप फोकस करते हो। यानी सिंपल शब्दों में कहा जाए तो एज इट इज़ चीज़ों को देखना छोड़ करके जैसा आप देखना चाहते हो उस तरीके से उन चीज़ों को देखना स्टार्ट करो। फीलिंग को समझो एक्चुअल में। जैसे Law of attraction में एंड फीलिंग की बात की जाती है कि आप किसी एक चीज़ को अगर मैनिफेस्ट कर लेते हो तो आप कैसा फील करोगे। अब फीलिंग चाहे उस वक्त कैसी भी हो, जिस भी तरीके का आप उछल कूद कर रहे हो, लेकिन ये श्योर है कि आप हेल्थ मैनिफेस्ट करो, चाहे वेल्थ मैनिफेस्ट करो, रिलेशन मैनिफेस्ट करो, चाहे सक्सेस मैनिफेस्ट करो, एट द एंड आप हैप्पीनेस फील करोगे, यानी इंजॉयमेंट वाली फीलिंग, जॉय वाली फीलिंग। अब यही चीज़ देखोगे तो कल वाली वीडियो में भी मैंने बताई थी कि हमारी लाइफ का पर्पज़ होता है जॉय, हमारी लाइफ का पर्पज़ होता है हमारी लाइफ में खुश रहना और उसको एंजॉय करना, क्योंकि सभी मैनिफेस्टेशन कंप्लीट होने पर हम उसी फीलिंग में आते हैं, तो उसी फीलिंग को हम पहले मैनिफेस्ट करते हैं ताकि हमारा current reality से ध्यान हट जाए। क्योंकि current reality में जो चीज़ें हो रही है उस पर अगर आपका ध्यान जाता है तो वो कभी भी आपको हैप्पीनेस नहीं देंगी जो current reality में हो रहा है उसको देखते हुए। और ऑब्जर्वेशन के बारे में भी Abraham Hicks ये कहती है कि ऑब्जर्वेशन में ह्यूमन बींग्स बहुत अच्छे होते हैं, यानी जो चीज़ें जैसी दिख रही होती है उसको वैसा ही देखते हैं और वैसा ही बिलीव करते हैं और उसी को रियलिटी मानते हैं। जबकि रियलिटी खुद अपने आप में एक इल्यूजन होती है। रियलिटी तो वही होती है जो आप देख रहे होते हो, यानी आपका पर्सपेक्टिव आपकी रियलिटी है। क्योंकि हर चीज़ में अच्छी या बुरी हर चीज़ होती है, यानी हर सब्जेक्ट का दो सब्जेक्ट है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अगर आप किसी पर्सन में भी मान लो देख रहे हो तो उसी पर्सन में अच्छाई भी है बुराई भी है। आप जिस पर्सपेक्टिव को ज़्यादा देखोगे आपकी लाइफ में वो ज़्यादा मैनिफेस्ट होगा। और लेकिन अगर आपको किसी पर्सन का सिर्फ बुरा ही साइड दिख रहा है तो इसका मतलब है कि आप उस साइड को ऑब्जर्व ज़्यादा कर रहे हो अपनी रियलिटी में, उसकी उन आदतों को पॉइंट आउट कर रहे हो कि उसमें ये ये प्रॉब्लम है, इस इस वजह से वो ऐसा करता है या वो हमेशा ही ऐसा करता है। तो ऐसे में क्या होता है कि आपका फोकस उस चीज़ पे जाता है कि ये हैबिट मुझे इसकी परेशान करती है या इसकी वजह से मुझे गुस्सा आता है, तो उन वो चीज़ें सामने से देखोगे और ज़्यादा बढ़ती हुई, क्योंकि आप current reality पे फोकस्ड हो और current reality पे फोकस करके आप न्यू रियलिटी को क्रिएट नहीं कर सकते। अब न्यू रियलिटी क्रिएट करना चाहते हो तो न्यू रियलिटी पे ही फोकस होना चाहिए आपका। और ये भी जगह पे बहुत कंफ्यूज होते हैं लोग कि न्यू रियलिटी क्रिएट करने के लिए कोई एक्शन की ज़रूरत नहीं होती। अपने हाथों को, अपने पैरों को, अपने मुंह को, अपने शरीर शरीर को एक्शन से दूर रखो। Law of attraction में अगर आप फॉलो करना चाहते हो, यानी Law of attraction में अगर आप मैनिफेस्टेशन बहुत अच्छे से करना चाहते हो, तो हमेशा ये समझना ज़रूरी है कि क्रिएशन सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशनल अलाइनमेंट से होती है, एक्शन का उससे कोई लेना देना नहीं होता। एक्शंस टोटली नेचुरल होते हैं। आपके हाथ है, आपके पैर है, आपकी आंखें हैं, आपका मुँह है। आप चलोगे भी, आप बोलोगे भी, आप दौड़ोगे भी, आप बातें भी करोगे, आप अपने हाथ पैर का इस्तेमाल भी करोगे। ये नेचुरल है, यानी एक्शंस लेना आपके लिए नेचुरल है। कोई दुनिया का इंसान आपको रोक नहीं सकता एक्शंस लेने के लिए, या ये नहीं कह सकता कि आप एक्शंस लो क्योंकि आप एक्शन नहीं लेते हो। ये स्टेटमेंट ही अपने आप में गलत हो जाती है कि Law of attraction एक्शन से काम करता है, और एक्शन में यानी कहते हैं बहुत लोग कि अट्रैक्शन में भी एक्शन वर्ड छुपा हुआ है। तो Law of attraction में अगर एक्शन वर्ड ही छुपाना होता तो लॉ ऑफ एक्शन होता, Law of attraction नहीं होता। Law of attraction का मतलब है अट्रैक्ट करना, लॉ ऑफ एक्शन का मतलब है कि खुद जाकर उस चीज़ को करना। इन दोनों ही चीज़ों में देखोगे तो ज़मीन आसमान का अंतर होता है। अट्रैक्ट करना मतलब किसी चीज़ को चलकर अपनी लाइफ में आने देना, एक्शन लेना मतलब किसी चीज़ के पीछे भागना। तो ये चीज़ आपको समझनी होगी कि एक्शन आपके लिए नेचुरल होते हैं और जैसा आपका माइंड रहेगा वैसा आपका माइंड एक्ट भी करेगा, आपकी बॉडी भी वैसे ही एक्ट करेगी। अगर current reality में मान लीजिए कोई पर्सन है, आप उसको पसंद करते हो लेकिन उसका बिहेवियर आपको नहीं पसंद है, अगर आप कंटिन्यूसली उनके ऑब्जर्वेशन यानी उनमें ये बात ऑब्जर्व कर रहे हो कि उनमें ये बुराई है, ये बुराई है, वो बुराई है, वो बुराई है, तो ये सारी बुराई पे फोकस करने की वजह से एट द एंड आपका एक्शन ये होगा कि आप झगड़ा करोगे सामने वाले से और आपका ब्रेकअप हो जाएगा। और सेम अगर आप देखो, यही अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो कि उस पर्सन में ये बुराई है, ये बुराई है, इस तरह की प्रॉब्लम है, इस तरह की प्रॉब्लम है, ऐसा बिहेवियर है, ये करता है, वो करता है, ये गलत है, वो गलत है, और इतना कुछ बोलने के बाद आप बोलोगे कि नहीं मुझे रात को सोने से पहले लव वाइब्रेशंस भेजनी है ताकि उस पर्सन से मेरे रिलेशनशिप जो है वो हील हो जाए। अब आप खुद सोचो कि इतना ज़्यादा ऑब्जर्वेशन जब आप सामने वाले पर्सन में देखते हो कि उसमें इतनी सारी बुराई है, तो उस जगह पर आप उसको लव वाइब्रेशंस कैसे भेजोगे? आपके माइंड में सीधा यही क्वेश्चन आएगा कि मैं ही क्यों, मैं ही क्यों अपने रिलेशन में हंड्रेड परसेंट अपना दूँ, मैं ही क्यों हमेशा एफर्ट लूँ, वो क्यों नहीं सामने से कुछ करता या करती, सारी चीज़ें मुझे ही क्यों करनी पड़ती है। इस एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे कि अगर कंटिन्यूसली आप ऑब्जर्वेशन रखते हो किसी बुरी चीज़ पे, तो एक तो ये है कि नेचुरली जो आपको इम्पल्स मिलेगी, नेचुरली जो आपका एक्शन होगा वो सामने वाले से झगड़ा करने का होगा, उससे ब्रेकअप करने का होगा, उससे पीछा छुड़ाने का होगा। और अगर एक्चुअल में पीछा छुड़ाना चाहते हो तो फिर भी एक बार को आप ये चीज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो सामने वाले पर्सन को, लेकिन ऑब्जर्वेशन ही आपकी ऐसी है, आपका ध्यान ही उस बात पे जाता है जो आपको पसंद नहीं आता है, और ऐसे में आपको लगता है कि आप कोई एक्शन लेके, कोई टेक्निक करके या उनसे बात करके इस चीज़ को हैंडल कर लोगे, तो आपका एक्शन आपकी वाइब्रेशन से मैच नहीं होगा जिस तरीके का आप चाह रहे हो, क्योंकि आपने फोकस रखा है उस पर्सन के नेगेटिव पॉइंट पर। तो अगर उससे बात करके सुलझाने भी जाओगे तो ऐसी ही बात करोगे जिससे रिलेशनशिप और बिगड़ जाए। और ये चीज़ समझाने वाली बात नहीं है, आप खुद अपने रिलेशनशिप में इस चीज़ को देखे होंगे। और सामने से भी जब आप कोई एफर्ट लेने जाओ वाइब्रेशनली करने के लिए या टेक्निक करने के लिए, तो वहाँ पे भी आप देखोगे कि आपका माइंड इंगेज ही नहीं करेगा उस चीज़ पे। जस्ट ऐसा लगेगा कि ज़बरदस्ती का काम है, करना पड़ रहा है, नहीं करेंगे तो मैनिफेस्टेशन नहीं होगा। अब ये खुद अपने आप में एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस है। तो इस तरीके से आप समझते हो कि एक्चुअल में आपके जितने भी एक्शंस या जितने भी एफर्ट्स होते हैं वो सारे फेल हो जाते हैं, और current reality में जो भी चल रहा होता है वो आपको ignore करना मुश्किल हो जाता है और वो चीज़ बढ़ती चली जाती है। और ये जो एक्शन वाली बात है ये कई बार डिबेटेबल भी हो जाती है कि एक्शन से हम सारी चीज़ों को कर लेते हैं अपनी लाइफ में, और ये कहीं ना कहीं सच है, झूठ पूरी तरह से नहीं है। लेकिन ये है कि अगर आप एक बार एक्शन वाली हैबिट में पड़ जाते हो तो आपको हमेशा अपनी तरफ से एफर्ट लेना पड़ता है, आप ही को सारी चीज़ें हमेशा करनी पड़ती है और यूनिवर्स फिर उस जगह पर आपको उस चीज़ को करने देता है और आपके लिए वो काम नहीं करता, क्योंकि आप उसको ये वाइब्रेशन देते हो कि सारी चीज़ें मुझे ही करनी है तो मैं तुम्हारी मदद क्यों लूँ। और देखा भी जाए तो इन डिबेट्स में मैं पढ़ता भी नहीं हूँ, ना ही पढ़ना चाहता हूँ। मेरा बस ये क्लैरिटी है मेरी लाइफ में कि एक्शंस काम नहीं करते, सिर्फ वाइब्रेशन काम करती है। और स्टार्टिंग में मैं भी ये सोचता था कि एक्शंस की वजह से मैनिफेस्टेशन होता है, और जब तक एक्शंस लेता रहा तब तक कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं हुआ। लेकिन जिस दिन अब्राहम ने कहा कि सिर्फ और सिर्फ अलाइनमेंट मैटर करती है और बिना अलाइनमेंट आप कोई एक्शन भी नहीं ले सकते, अगर ले भी लो तो वो फेल होगा, और अलाइनमेंट में एक्शन ईजी होते हैं, ये सारी बातें जब उन्होंने बताई तो सिर्फ मैंने उन चीज़ों को फॉलो किया, उन चीज़ों को एक्सेप्ट किया मेरी लाइफ में, और उसके बाद देखा मेरी लाइफ में जो चेंजेस आए वो बहुत अमेजिंग हुए, बहुत अमेजिंग तरीके से मेरी लाइफ पूरी चेंज हो गई। तो मेरा तो इस बात पे हंड्रेड परसेंट बिलीफ है कि Law of attraction एक्शन पे वर्क नहीं करता। अब जो भी कहे, जो भी पर्सन, अगर जो भी कोच ऐसा कहे कि Law of attraction एक्शन पे काम करता है तो उनके लिए करता होगा, मेरे लिए नहीं करता है। मेरे लिए सिर्फ वाइब्रेशन वर्क करती है और मैं इसी बात पे बिलीव करता हूँ। और सेम इसी तरीके से चॉइस होती है हर एक पर्सन के पास कि वो अपना बिलीफ रख सकते हैं। अब कई लोगों को ये चीज़ डिबेटेबल लग जाती है, इसलिए मैं पहले कह दे रहा हूँ कि मुझे इस डिबेट में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं यही बिलीव करता हूँ कि Law of attraction सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशन पे काम करता है। बाकी अगर आप इस चीज़ को खुद अपनी लाइफ में देखना चाहते हो तो देख सकते हो, ऑब्जर्वेशन इस जगह पे थोड़ी सी हेल्प कर सकती है कि जहाँ पर देख लो कि एक्शंस कैसे वर्क करते हैं। और अगर आपने एक्शन वाला रास्ता बहुत बार अपना लिया है, जो कि ऑलरेडी आपने अपनाया है तभी आप इस वीडियो को देख रहे हो, तो ऐसे में वाइब्रेशन वाला रास्ता अपना करके देखो, आपको एक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक्शन नेचुरल हो जाएगा। क्योंकि कोई भी इंसान चुपचाप एक जगह पे एक ही पोस्चर पे दिन भर नहीं बैठा रहता, वो चलता भी है, फिरता भी, अपना काम भी करता है, बातें भी करता है, सब कुछ करता है। तो वही एक्चुअल में एक्शन है। और जैसा वो फील करता है वैसा वो एक्ट करता है। किसी के लिए प्यार फील करेगा तो उसको प्यार जताएगा, किसी के लिए गुस्सा फील करेगा तो उससे झगड़ा करेगा। प्यार करते करते वो झगड़ा नहीं करेगा या गुस्से में वो प्यार नहीं दिखाएगा, तो वो चीज़ समझनी होती है। अब आते हैं कि इस चीज़ को प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में हम करें कैसे, यानी current reality ko ignore कैसे करें। अब इसका सबसे सिंपल आंसर अब्राहम कहती कि अपनी आंखों को बंद करके ज़्यादा जियो, अपनी आंखों को खोल करके कम जियो। क्योंकि current reality में जो हो रहा है आपकी आंखें देखेंगी तो आपको पता चलेगा कि हाँ रियलिटी में ऐसा है, तो रियलिटी को देखना ही कम कर दो। और ये आपको डे वन से ही एक्सेप्ट करके चलना होगा कि अगर आप इंस्टेंटली चेंज कर भी लेते हो अपने माइंड को तो रिजल्ट इंस्टेंटली आपको नहीं दिखेगा। रिजल्ट धीरे धीरे करके आपकी current reality में एक एक करके आते जाएंगे, लेकिन वो चेंज करना आपका काम भी नहीं है और वो इमीडिएटली होगा भी नहीं। लेकिन आपके पास चॉइस है कि आप कैसा फील करना चाहते हो, और अगर आप current reality में बुरा फील कर रहे हो तो आप ये ज़रूर चूज़ कर सकते हो कि इस वक्त मुझे अच्छा फील करना है। अपनी current reality को मैं चेंज नहीं कर सकता, लेकिन अपनी वाइब्रेशनल रियलिटी को इंस्टेंटली मैं इसी वक्त चेंज कर सकता हूँ।
उसी चीज़ पे फोकस करना है कि इंस्टेंटली चीज़ों को करने की ज़रूरत नहीं है, यूनिवर्स उन चीज़ों को करेगा। यानी current reality आप चेंज नहीं करोगे, यूनिवर्स उसको चेंज करेगा। आपको बस इतना करना है कि आपको अपना विजन चेंज करना है, आपको अपना देखने का नज़रिया चेंज करना है। और क्योंकि आंखें हैं, current reality में वो चीज़ें चल रही है, तो आपको दिखेगी तो आपको तकलीफ़ होगी, लेकिन ये एक्सेप्ट करते हुए चलना है कि आपको जितना हो सके उतना अवॉइड करना है उन चीज़ों को जो आपको परेशानी देती है। जैसे स्पेसिफिक पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हो लेकिन कांटेक्ट में हो पर्सन के साथ और डेली बेसिस पे झगड़ा होता है, तो ऐसे टाइम पे अवॉइड करने का मतलब है नो कॉन्टैक्ट में चले जाओ, ताकि एटलीस्ट उस झगड़े को तो अवॉइड करो जो current reality में हो रहा है। अगर आप किसी चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे हो और उसको मैनिफेस्ट कर करके उसमें टेक्निक्स चेंज कर करके आप थक चुके हो, तो एट द एंड टेक्निक्स करना छोड़ दो, वहाँ से आपकी रेजिस्टेंस कम्प्लीटली ख़त्म होनी स्टार्ट हो जाएगी। और अपने साथ ज़्यादा टाइम बिताओ, ताकि जितना आप अपने साथ रहोगे अपने माइंड को आप उतना ज़्यादा गाइड कर पाओगे। अगर current reality में इन्वॉल्व रहोगे, देखते रहोगे चीज़ों को, तो वैसा ही होता रहेगा। अब आंखें बंद करके ज़्यादा जीना और खोल करके ज़्यादा जीने का मतलब ये नहीं है कि आप दिन भर आंखें बंद करके ही रखो। ऑब्वियसली इसका मतलब ये है कि मेडिटेशन करो, विजुअलाइजेशन करो, इतना करो कि जब आपकी आंखें भी खुले तो रियलिटी में अगर कुछ दिखे भी तो आपको उतना फ़र्क ना पड़े। अब इसका ये भी मतलब नहीं है कि एक दिन में आप 10-12 घंटे मेडिटेशन में बैठ जाओ। डेली के 15 मिनट्स आप मेडिटेशन करोगे तो एक महीने में आप 15 इंटू थर्टी डेज मल्टीप्लाई करके देख सकते हो कि कितने मिनट्स टोटल होते हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है कि 24 घंटे से तो ज़्यादा ही होंगे। और ठीक उसी तरीके से अगर आप एक दिन में 15 मिनट विजुअलाइजेशन करते हो और 30 दिन तक करते हो, कंपैरेटिवली दिन भर आप विजुअलाइजेशन ही करते रहो तो वो रेजिस्टेंस देगा। लेकिन 15 मिनट डेली विजुअलाइजेशन करो 30 दिन के लिए, तो यहाँ भी आप देखोगे तो 15 इंटू थर्टी करके मिनिमम आप समझ लो 24 घंटे से आप ज़्यादा ही विजुअलाइज किए होंगे। और ऐसे में सोना भी ज़रूरी है कि अपने बॉडी को रेस्ट देना, क्योंकि ओवर थिंकिंग कहीं ना कहीं आपके स्लीप को बहुत बिगाड़ती है और स्लीप आपके माइंड के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। बॉडी के लिए तो होती ही है, लेकिन उससे भी ज़्यादा माइंड के लिए होती है। और बहुत से लोग मेडिटेशन सिर्फ इसीलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनकी नींद पूरी नहीं होती। अब नींद ही पूरी नहीं होगी तो मेडिटेशन में वो फोकस नहीं कर पाएंगे कभी भी। अगर आप एक दिन में 8 घंटे सोने की हैबिट डाल लो और पूरे महीने 8 घंटे डेली सो, तो आप देख लो कितने मिनट्स होते हैं एट इंटू थर्टी करके। अब भले आप ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे अपने लिए, लेकिन बुक्स पढ़नी स्टार्ट करो अब्राहम की, और अब्राहम की ही पढ़ो, क्योंकि Law of attraction में बाकी जो बुक्स है वो मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, लेकिन एक्चुअल में देखोगे तो वो है रेजिस्टेंस क्रिएट करने वाली या आपको ज़्यादा एफर्ट्स वाली चीज़ों में डालने वाली। अगर आप Law of attraction एक्चुअल में सीखना चाहते हो तो अब्राहम से बेस्ट टीचर दुनिया में कोई नहीं हो सकता। और उनकी कौन सी बुक पढ़ोगे ये ज़रूरी नहीं है, उनकी हर एक बुक बेस्ट है। आप मैं जो रिकमेंड करता हूँ वो हमेशा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अमेज़ॉन की उसकी एफिलिएट लिंक रहती है, आप जाके चेक करोगे तो आपको मिल जाएगी। अगर आप दूसरे फ्लिपकार्ट वगैरह पे भी देखोगे तो आपको अब्राहम के बुक्स उसमें भी मिल जाएंगे। और डेली का अगर आप एक आध पेज भी पढ़ो या 10 पेज भी पढ़ो या आधे घंटे भी पढ़ो तो काफ़ी होता है। ऐसे टाइम में क्या होता है कि आप current reality को छोड़ करके एक न्यू रियलिटी पे फोकस्ड हो जाते हो ऑटोमेटिकली।
और जितना आप इसको डेली बेसिस पे रिपीट करते हो उतना ज़्यादा आपकी लाइफ में चेंजेस दिखने लगते हैं। लेकिन ये एक्सेप्टेंस के साथ करना है कि इमीडिएटली चेंज नहीं आते हैं और गैप भी आपसे होगा, प्रैक्टिस इमीडिएटली इतने अच्छे से नहीं कर पाओगे। तो प्रैक्टिस करने की हैबिट धीरे धीरे बनाते जाओ। और जब आप विजुअलाइज भी करो या मेडिटेशन भी करो तो ये क्वेश्चन आता है कि मेडिटेशन तो चलो उसमें तो कुछ सोचना नहीं होता, ब्रीदिंग पे फोकस करना होता है, तो वो तो आप कर लोगे। लेकिन विजुअलाइजेशन की जहाँ बात आती है कि क्या विजुअलाइज करें, तो यहाँ पे सिंपल ये है कि आप कोई चीज़ अपनी लाइफ में नहीं करना चाह रहे, यानी एक्शन वाइज आपको कोई चीज़ नहीं करनी, तो विजुअलाइज करना जो चीज़ आपकी लाइफ में नहीं है, ज़बरदस्ती भले वो आपकी आंखों में नहीं नज़र आ रहा, आपको विजुअलाइजेशन में नहीं नज़र आ रहा, स्टिल आप उसको देखने की कोशिश कर रहे हो, तो वो रेजिस्टेंस ही है। तो ऐसे में आप विजुअलाइज कर सकते हो, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आप अपने डिज़ायर को ही विजुअलाइज करो। विजुअलाइज करो बेटर फील करने के लिए। आप ऐसी चीज़ों को विजुअलाइज करो जो आपको अच्छा फील कराए, कि कहीं आप घूमने गए हो या पास्ट में कहीं आप घूमने गए थे, उस तरीके के विजुअलाइजेशंस का इस्तेमाल करो ताकि आपकी फीलिंग बेटर हो। क्योंकि फीलिंग बेटर होगी, आप अपने एंड गोल पे पहुंचोगे, जो कि है आप जो भी मैनिफेस्ट करो हैप्पीनेस आपको मिलती है। तो आप ऐसा कुछ भी विजुअलाइज कर सकते हो जिसका कोई लेना देना ना हो आपके डिज़ायर से, लेकिन उसको विजुअलाइज करके आप अच्छा फील कर रहे हो, मतलब आप अलाइंड हो रहे हो। तो इस तरीके से जो भी प्रोसेस करो, जस्ट उसका इंटेंशन रखो मुझे बेटर फील करना है। और अगर आप ये चीज़ें अपनी लाइफ में नहीं कर सकते तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप मुझसे अपना पर्सनल माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियो बना सकते हो, जिसमें मैं आपकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इस तरीके से उसको डिज़ाइन करूँगा कि आप उसको डेली बेसिस पर सोने से पहले सुनोगे और जो रियलिटी में आपको एक्सपेक्ट करना है, यानी जो रियलिटी में आप चाहते हो, वो धीरे धीरे आपका माइंड उस तरीके का बनता जाएगा और उस माइंड के बनने की वजह से आपकी रियलिटी उस तरीके से बदलती जाएगी। यानी अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आप खुद से कर रहे हो, अगर आप माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियो बना रहे हो तो उसमें सारा एफर्ट मोस्टली मेरा रहेगा, आपको बस उसको सुनना होगा और सुनते सुनते आप उसको अपने माइंड को रिप्रोग्राम करोगे, आपका माइंड उस तरीके से, बॉडी उस तरीके से एक्ट करने लगेगी और आप मैनिफेस्टेशन कर पाओगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको अपना माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियो पर्सनली बनवाना हो तो आप उसके लिए मेरे मैनेजर अमृत को कॉन्टैक्ट कर सकते हो उनके व्हाट्सएप नंबर पे। उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या आप कोई टॉपिक पर्सनली चाहते हो कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।